तो अभी मेरे को ऐसा लगता है थोड़ा एसी परफॉमेंस भी बढ़ेगा अभी थोड़ा सब लोवर चालू करके हैं कि यहां से हाबा निकलती है कि नहीं और अभी थोड़ा कूलिंग कॉयल आपको दिखाते हैं तो जहां हम नहीं पहुंच सकते हैं वहां पहुंच जाता है अपना कैमरा और पूलिंग कॉयल की कंडिशन हैं हेलो फ्रेंड्स विल्कम बैक टू दी चैनल आप सभी का स्वागत है कौन नहीं वीड़ा में अभी मैं बैठा हूं अपनी कार के पीछे वाली सीट में पीछे बैठके जो मैं अपनी कार में नोटिस कर रहा हूं कि अपनी पीगा यार्त रो इतना कम कैसे हो जाता है इसको हम कैसे कर सकते हैं तो चलिए वीड़ो को सुरू करते हैं वीड़ो पसंद आएगी तो लाइक कर येगा और चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा हैं तो इसको आपने को चलना पड़ेगा आगे तो बहुत ही चोटी सी तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूं एसी फिल्टर आपको अच्छे दिखाने के लिए मुझे मोबाइल का इस्तमाल करना पड़ रहा है और इसकी थोड़ा वीडियो क्वाल्टी एलागी आपको आएगी तो जब आप नीचे आएंगे तो आपको दिखेंगे दो इसक्रू दो इसक्रू दिखेंगे एक यहां पर दिख रहा और एक इसक्रू यह उपर दिख रहा है इस दोनों इसक्रू को जब आप खोल देंगे तो आईसी फिल्टर बाहर आ जाएगा यह उसका कभार है यह बाला है मैं अच्छे से दिखा रहा हूं आपको और जितना पौइब र देख सकते हैं चूहो ने इस पूड़े पाइप के उपर रवड लगी है इसको भी काट डाला है तो बहुत समय पहले मेरी कार में चूहे भी घुसे थे तो उनका भी देख सकते हैं ताल का मचा हुआ है और मैं इस समय कुछ नहीं कर रहा हूं गाड़ी जब regular चलती है तो चुहे रहते भी नहीं है तो पहले इन दोने इस क्रू को मैं खोलता हूं आप देख लीजे गौर से एक क्रू यहां पे है एक क्रू यहां पे है एर थ्रो जो कम होता है ब्लोवर का ओक एबल एसी फिल्टर क करते चलिए कर बढ़ी सकती है इसका ग्लोवर मोटर सकती है कि उसके जो पंख्यो Χाराप हो जाना तो धीरे चलता है अब सिप्रोब अब ब्लोभ अर्धर करते हैं यह सी फिल्टर के देख लेते हैं अगर उससे सही हो जाता है तो अच्छी बात है क्योंकि पॉस्विल्टी सब ज्यादा एसी फिल्टर में रहती है और इसके बाद सेकेंडरी में फिर आता है अपना ब्लोवर मूटर तो इन दोनों इसक्रू को खोल लेता हूं अब घर पर भी चीज कर सकते हैं आप शाल भर च्य माहिने में तीन माहिने में जब भी आपको दिक्कत लगे आप इस चीज को जरूर कर सकते हैं यह आगे अपना AC फिल्टर का कैप देख सकते हैं इस पे मैंने फर्मा कोल भी लगाया है आज कल की जो वीडियो बन रही है उस पे यही दिखाया जा रहा है कि ब्लोवर की जो स्पीड कम हो रही है एर का प्रेसर इधर उधर जा रहा है तो उसके लिए फोम लगा रहे हैं लो इतना जाम लग रहा है इसको निकालने में क्या बताओ इस पे क्या इतनी गंदगी है तो यह इतना जाम हो गया है देख सकते हैं कुछ इस कंडिशन में निकल रहा है फिल्टर तो निकल आया है बाहर और फिल्टर की कंडिशन ज्यादा कुछ खराब है नहीं ना फिल्टर तो देखते हैं कि क्या गड़बड़ी हो सकती है इसको हम clean करके वापस लगा देंगे और अभी थोड़ा cooling coil आपको दिखाते हैं AC filter ऐसा रहता है कि इसे आप बार-बार clean भी कर सकते हैं क्योंकि यह miss वाला होता है ना कि कपड़े वाला ना कि कागज वाला तो इसको आप बार-बार clean कर सकते हैं और वापस लगा सकते हैं तो देख सकते हैं इस पे मैंने बहुत समय पहले ही फोम लगा दिया था क्योंकि air का leakage हो रहा था और बहुत जरूरी होता है गर्मियों के टाइम में एसी का अगर performance लो है तो फिर आप एसी फिल्टर को clean करवा सकते हैं और खुछ से भी कर सकते हैं अगर आप खुछ से नहीं करना चाहते तभी कि चुहे हुए मर गए होंगे यहां चुहे न मरे हुए होंगे तो कोई और कचड़ा ही बहुत ज़्यादा है यहां पर यह देखिये तो इसको भी हम किसी तरह क्लीन करने की कोशिस करते हैं इसी की बज़ए से फिल्टर इतना जाम हो गया था निकल नहीं रहा था बाहर क्य अगर उसको अच्छन से क्लीन करना चाहते हैं तो फिर आप उस पर पानी का अपर बाहर से क्लीन कर दें उतना कुछ रहता नहीं है तो मैं तो अभी इसको क्लीन करने बाला हूं आपके सामने और चलिए आपको दिखाता हूं तो देख सकते हैं कचड़ा केवल नीचे है कोईल की जाली है वह भी कचड़े से ढाकी हुई लग रही है लेकिन अभी हम इसको जो नीचे कचड़ा है जहां से एसी फिल्टर अटक रहता निकलने के लिए उसको हम क्लीन कर देते हैं तो इस ब्रस को ऐसे डालेंगे देख सकते हैं थोड़ा मुस्किल भारा काम होता है यह देखिए तो पता नहीं क्या है तो यह ऐसा कुछ कचड़ा निकल आया है यहां पर ऐसे इसका हम नीचे से क्लीन कर देंगे यही जब ऐसी चलती है तो फिर मिट्टी भी मैका करती है जो कि बहुत अच्छी लगती है तो थोड़ा बहुत मिट्टी रहन देंगे ऐसा है तो इस ब्रस से भी अच्छे से नहीं बन रहा है थोड़ा ब्रस की लंबाई सही होती तो सही रहता बाकी यह देख सकते हैं इसको हम क्लीन कर देते हैं काफी हट तक एक क्लीन हो जाएगा और लास्ट में हलका फूल का कचड़ा दिख रहा है तो आप इस पर एक काम और कर सक सकते से ढ thinks he 총侌 को यहां पर से अधर क्लीफ हो जाया लेकिन आपकी से विस पर्फम घं कर दिया है अच्छे थैसे थैस्में क्लीन सुनख रहा है क्यों कि भूह ऑप ही मुस्किल हैات इसको क्लीन करना आप पाणी का प्रेसर और वहां नहीं प्लेन तो आप पानी कर दिख़ा है कहीं भी इसमें भी कचड़ा नहीं है हलका फूल का इसमें पानी दिख रहा है तो भी सफ हो जाएगा तो चलिए अब इस पर लगाते हैं एसी फिल्टर भी लगाते समय आप ध्यान दीजिए कि जिस साइड ज्यादा गहराई है उसको तो आप cooling coil की side रखेंगे जैसे आप देख सकते हैं, इस side जादा गहराई है, तो इसको हम cooling coil की side रखेंगे, और जिस side कम गहराई है, तो इसको आप बाहरी side रख दीजिए, तो क्या है, direct cooling coil से इसका attachment रहेगा नहीं, तो जो भी dust particle रहेंगे, पहले इस पे आएंगे, तो इसको लगाने के लिए है कुछ लगाएंगे और यहांपे देख सकते हैं इस साइड प्लेकल भीडुक है और इस साइड एक खाचा है यह लगा तो अप नुक्सान कर बैठेंगे तो लगाने के लिए आप देख सकते हैं यहां पे अपने एसी फिल्टर हाथ में और यह पूलिंग कॉाइल की जगए तो देख सकते हैं एसी फिल्टर भी बड़िया लग गया अब इसके कैप को लगा देते हैं दोनों स्कुरू को कर देते हैं टाइट फिर देखता हूं कि यहां से कुछ एयर फ्रेसर लीक तो नहीं हो रहा है तो कैप लगाना बहुत ही सिंपल है वो अपने जगए पर ही लगता है दूसरी जगए लगाने जाएंगे तो लगे गई नहीं तो एक कैप लग चुका है अब इसकी स्कुरू लगा देता हूं तो और मैं यहां पर हात लगा कर देखता हूं यहां पहां पढ़ा दाके देखिए हर निहां निकल तो नहीं रहिए तो अब भी मैरे को महसूस नहीं हो value लेकिन एक बार मैं क्या करता हूं री opportun को दबाता हूं और देखता हूं कि य उसससे निकलती है कि नहीं आप लोग ने नोटिस किया होगा कि एयर का जो प्रेसार हो थोड़ा बढ़ गया एयर थो बढ़ गया है तो अभी देखता हूं अब निकलती है कि नहीं एयर थो की बज़ाई से मैं बोल नहीं पारा था बास्तों मैं आपको बता दो एयर थो पहले से ज्यादा इंप्रोम्मट हो गया एयर थो मैं और वहां मैं जब हाथ लगाके चेक कर रहा था तो बिल्कुल भी एयर बतलब यर वहां से नहीं पास हो रही थी तो जो भी एयर निकल रही थे यह वेंच के थुरू निकल लही थे तो अभी मेरे को ऐसा लगता है थोड़ा एसी परफोर्मेंस भी बढ़ेगा तो यह छोटी छोटी वीडियो के माध्यम से आप सभी तक थोड़ा बहुत इंफोर्मेशन पहुंचाता रहता हूं वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक करिएगा चैनल को सब्सक्राइब करिए मिलते हैं नेक्स्ट गुरो में तब तक के लिए बाइज जैहिंद